Hello friends, welcome to online classes. आज हम बात करने जा रहे हैं Rajasthan GK के एक ऐसे टॉपिक की बात करने जा रहे हैं जिससे 100% दो से तीन क्वेश्चन आपको हर एग्जाम में मिलने वाले हैं। तो आज हम बात करेंगे राजस्थान के लोक देवी - देवता, इनकी बात करेंगे। और इस टॉपिक की बात करें तो इस टॉपिक से यहाँ पे मैंने रखे हैं हंड्रेड क्वेश्चंस, हंड्रेड क्वेश्चंस रखे हैं। और ये हंड्रेड क्वेश्चंस की बात करें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखो, आपने कोई सा भी फॉर्म भरा हो राजस्थान स्टेट का, चाहे राजस्थान Police का हो, चाहे Patawar का हो, चाहे JEn का हो, चाहे REET का हो, कोई सा भी एग्जाम हो फ्रेंड्स, हर एग्जाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं। आपको पता है कि राजस्थान के आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो तो उनमें Rajasthan GK आती ही आती है। और देखो, Rajasthan GK के मैं कई टॉपिक की वीडियो ऑलरेडी डाल चुकी हूँ। देखो, हम कर क्या रहे हैं, टॉपिक वाइज वीडियोस डाल रहे हैं। तो इससे क्या होगा, जो भी टॉपिक है वो सारे एक एक टॉपिक कवर भी हो जाएंगे और उन टॉपिक से रिलेटेड जो क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर में जो एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए उनको यहाँ पे कवर करा जा रहा है। जैसा कि आज का जो टॉपिक है राजस्थान के लोक देवी - देवता, इससे मैंने हंड्रेड क्वेश्चंस लिए हैं और इन हंड्रेड क्वेश्चन को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया है, पहला पार्ट और दूसरा पार्ट। तो आज हम कवर करेंगे पहला पार्ट जिसमें पचास क्वेश्चंस रखे हैं और नेक्स्ट फिफ्टी क्वेश्चंस है उसको हम स्टार्ट करेंगे सेकंड पार्ट में। तो चलो स्टार्ट करते हैं सेशन को। पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे आपके सामने है और आपको आंसर करना है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। आपसे पूछा है कि केसरिया कुंवर जी किस लोक देवता के पुत्र है, ये बताना है। केसरिया कुंवर जी के बारे में पूछा है कि किस लोक देवता के पुत्र हैं, गोगा जी, तेजा जी, मल्लीनाथ जी या फिर पाबू जी। फ्रेंड्स, हम बता दें कि केसरिया कुंवर जी जो है ये गोगा जी के पुत्र है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, करेक्ट आंसर होगा गोगा जी। अब यहाँ पे देखो गोगा जी की बात हुई तो गोगा जी जो है ये पंच पीरों में से एक है। पंच पीरों की बात करें तो देखो ये जो पंच पीर है गोगा जी इसमें आते हैं। तो गोगा जी की बात करें तो भाई जन्म कहाँ हुआ था ये भी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, इनका जन्म हुआ था चूरू जिले के ददरेवा नामक स्थान पर इनका जन्म हुआ था। अब अगर आपसे पूछा जाए कि इनके पिता का नाम क्या है तो गोगा जी के पिता का नाम क्या है, जेवर। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ जेवर इनके पिता का नाम है और माता का नाम है बाछल, बाछल इनकी माता का नाम है। फिर हनुमानगढ़ के गोगा मेडी में प्रत्येक गोगा नवमी को इनका मेला लगता है। और गोगा जी का प्रतीक क्या है फ्रेंड्स, तो गोगा जी का प्रतीक है घोड़ा। नेक्स्ट देखते हैं, किस ले लोक देवी का अन्य नाम सैडल माता या फिर महामाई भी है। ऑप्शन है आवड़ माता, शीला माता, शीतला माता या फिर कैला देवी। तो आंसर हो जाएगा शीतला माता जो है, शीतला माता ऑप्शन सी, इनका अन्य नाम सैडला माता या फिर महामाई भी है। नेक्स्ट देखिए, आपसे पूछा है बाबा रामदेव के बारे में पूछा है कि बाबा रामदेव की माता का नाम पूछा जा रहा है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन आते हैं, बहुत बार पूछा गया है। ऑप्शन है नीलम, मीणा देवी या फिर नैतल या फिर केमल देवी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, करेक्ट आंसर हो जाएगा मेणा देवी, राइट आंसर हो जाएगा। अब यार रामदेव जी की बात हुई है तो फ्रेंड्स एक और चीज आप मेरे को ये बताइए कि जो रामदेव जी इनका जन्म कहाँ हुआ। तो देखो नोट डाउन कीजिए, रामदेव जी का जन्म हुआ बाड़मेर जिले के उड़का सामेर गांव में हुआ। और इनके पिता का नाम क्या है? अजमल इनके पिता का नाम है और माता का नाम है मीना देवी। और पोखरण जो कि पड़ता है जैसलमेर में, इसके पास रुणेचा नाम की जगह है, वहां पे क्या होता है, हर साल भाद्र भाद्रपद शुक्ल तृतीया को जो एकादशी पे किसका मेला लगता है? रामदेव जी का मेला लगता है। एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है कि तेरह ताली नृत्य की उत्पत्ति कहाँ से हुई? तो फ्रेंड्स यहीं से हुई, रामदेवरा से। और रामदेव जी का प्रतीक चिन्ह जो है वो पगलिए, पगलिए यानी कि जो चरण चिन्ह जो होते हैं इनको माना जाता है। नेक्स्ट देखिए, बाबा रामदेव ने रुणेचा में कौन सा पंथ शुरू किया था? तो बाबा रामदेव की बात करें तो रुणेचा में इन्होंने कामड़िया पंथ शुरू किया था, कामड़िया, ऑप्शन डी कामड़िया पंथ। नेक्स्ट देखिए, बाबा रामदेव को मुसलमानों का अवतार मानते हैं। ऑप्शन ए मोहम्मद पैगंबर का, मोहम्मद हजरत साहब का, तल्लीनाथ का या फिर रामशाह पीर का। तो देखो बाबा रामदेव है, इनको मुसलमान का अवतार मानते हैं। किसका अवतार मानते हैं? रामशाह पीर का अवतार मानते हैं। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकमानस में सुगन चिड़ी को किस लोक देवी का स्वरूप माना जाता है? बात हो रही है सुगन चिड़ी की, बात हो रही है कि किस लोक देवी का स्वरूप मानते हैं, ये पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आवड़ माता, आवड़ माता का स्वरूप माना जाता है। तो ऑप्शन ए के साथ हम जा रहे हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, आपसे पूछा गया कि सांपों के देवता के रूप में विख्यात लोक देवता कौन से हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ऑप्शन है पाबूजी, गोगाजी, हड़बूजी या फिर कल्लाजी। सांपों के देवता की बात हो रही है तो सांपों के देवता के रूप में विख्यात कौन से देवता हैं? गोगा जी। गोगा जी की बात करें तो इनका जन्म हुआ था चूरू जिले के ददरेवा नामक स्थान पे जन्म हुआ था। पिता का नाम जेवर है, माता का नाम बछाल है। और हनुमान का जो गोगा मढ़ी है उसमें प्रत्येक गोगा नवमी को गोगा जी का मेला लगता है। नेक्स्ट देखिए, तल्लीनाथ जी किस जिले के प्रसिद्ध लोक देवता है? अब बात हो रही है तल्लीनाथ जी की बात हो रही है, इसके लिए यहाँ पे देखो ऑप्शंस आपके सामने हैं, जालोर, भीलवाड़ा, जैसलमेर या फिर कोटा। फ्रेंड्स तल्लीनाथ जी की बात करें तो जालोर में, जालोर की ये प्रसिद्ध लोक देवता है, तो ये तो हमने बता दिया। अब यहाँ पे देखो एक और चीज ध्यान रखनी है कि तल्लीनाथ जी जो है इनका बचपन का नाम तो गागदेव इनका बचपन का नाम है, पिता का नाम है वीरमदेव, ये भी ध्यान रखना है, और इनके गुरु का नाम है जलंधर। नेक्स्ट देखिए, वीर पनराज जी का जन्म राजस्थान के किस जिले में हुआ था? वीर पनराज जी की बात हो रही है, इनका जन्म हुआ था जैसलमेर में, ऑप्शन डी जैसलमेर। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान का कौन सा जिला है, मतलब राजस्थान का कौन सा जिला है जिसमें पाबू जी का जन्म स्थल कोलू गांव है, हमें ये बताना है। पाबूजी की बात हो रही है अब। ऑप्शन है नागौर, जोधपुर, पाली या फिर अजमेर। तो राइट आंसर हो जाएगा जोधपुर, राइट आंसर है जोधपुर, है ना। तो जो इनका कहाँ जन्म हुआ, तो ये जन्म स्थल जो है वो कोलू गांव है। कहाँ पे पड़ता है? जोधपुर में पड़ता है। जोधपुर में भी मतलब कि जन्म एग्जैक्टली हम बात करें तो फलोदी जिला जो है उसका कोल, उसमें है कोलू गांव, वहाँ पे इनका जन्म हुआ। और हाँ, जो पाबूजी है ये ऊँटों के देवता के रूप में बहुत प्रसिद्ध है फ्रेंड्स। राजस्थान में सबसे पहले ऊँट लाने का श्रेय पाबूजी को जाता है। और पाबूजी का जो प्रतीक चिन्ह जो है वो क्या है? भाला के लिए अश्वारोही रूप है, तो ये भी पता चल चुका है। अब जो पाबूजी है इनका कोलू गांव जो है फलोदी जिले में, उसमें हर साल मेला लगता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन, राजस्थान के किस लोक देवता को लक्ष्मण का अवतार भी माना जाता है? Very very important. Tejaji, Biggaji, Pabuji, Gogaji. तो आंसर होगा पाबूजी। पाबूजी जो है इनको राजस्थान में लक्ष्मण का अवतार भी माना जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, लोक देवता तेजाजी की घोड़ी का नाम बताइए फ्रेंड्स। अब देखो तेजाजी की बात हो रही है, जो तेजाजी है इनकी घोड़ी का नाम आपसे पूछा गया है। <coughs> लीलन या फिर लीला या फिर केसरी कालमी या फिर इनमें से कोई नहीं। आंसर हो जाएगा लीलन। लीलन इनकी जो घोड़ी है इनका नाम है। अब थोड़ा सा हम डिस्कस करते हैं तेजाजी के बारे में, क्योंकि देखो ये जो इंपॉर्टेंट है इस वजह से यहाँ पे सारी चीज़ें बता रही हूँ, जो जो इंपॉर्टेंट है उनकी ज़्यादा डिटेल बता रही हूँ। फ्रेंड्स तेजाजी की बात करें तो सबसे पहले तो नोट कीजिए इनका जन्म कहाँ हुआ। तो तेजाजी का जन्म हुआ नागौर जिले के खन्नाल गांव में इनका जन्म हुआ। इनका पिता का नाम है ताहड़ जी, माता का नाम है राजकुंवर। सांपों के देवता के रूप में पूजा की जाती है किसकी? तेजाजी की। नागौर जिले के जो परबतसर गांव जो है उसमें हर साल भाद्रपद की शुक्ल दशमी को पशु मेला लगता है, ये भी ध्यान रखना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट देखिए, केसर काल में किस लोक देवता की घोड़ी का नाम है? केसर काल में के बारे में आपको पता होना चाहिए, पाबूजी की घोड़ी का नाम है, तो आंसर हो जाएगा पाबूजी। पाबूजी का जन्म हुआ फलोदी जिला जो कि पड़ता है जोधपुर में। जोधपुर में जो मतलब कि फलोदी है उसमें एक गांव पड़ता है कोलू गांव, उसमें इसका इनका जन्म हुआ था पाबूजी का। और पाबूजी जो है इनको ऊँटों का देवता भी कहा जाता है, क्योंकि ऊँट लाने का, राजस्थान में ऊँट लाने का सबसे पहला जो श्रेय जाता है वो पाबूजी को जाता है, तो ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, छोटा रामदेवरा किस स्थान में है? बात हो रही है छोटा रामदेवरा की बात हो रही है जो कि किस राज्य में है फ्रेंड्स? गुजरात में है। ऑप्शन सी के साथ हम जा रहे हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, रामदेव जी के मेले में आकर्षण केंद्र बताइए।
रामदेव जी के मेले का आकर्षण केंद्र मैंने बताया था, रामदेव जी जो है इनके मेले मतलब कि रामदेव जी के यहीं से एक नृत्य की उत्पत्ति हुई थी और उस नृत्य का नाम क्या है? तेरह ताली। आंसर हो जाएगा तेरह ताली। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कीजिए क्वेश्चन को, बहुत बार पूछा जा चुका है। और फ्रेंड्स वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिए, जितना हो सके आप वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्योंकि देखो आप लोगों की तरफ से जब पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिलता है तो उससे हम मोटिवेट होते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, और हमारी यही कोशिश रहती है कि बेस्ट से बेस्ट वीडियो हम आपको प्रोवाइड कर सकें। देखो इसी तरह करके एक एक टॉपिक को कवर करा दिया जाएगा, जिससे क्या होगा Rajasthan GK कंप्लीट हो जाएगी आपकी अच्छे से। और साइंस की बात करें तो भाई साइंस को मैंने बड़े अच्छे से कराया है, बायोलॉजी कंप्लीट हो चुकी है और बायोलॉजी का एक एक टॉपिक मैंने मतलब कि डायग्राम की हेल्प से थ्योरी प्लस एमसीक्यूज के साथ कराया है। इसी तरह से फिजिक्स भी कवर कर ली है कंप्लीट, और जो केमिस्ट्री है वो ऑलमोस्ट हो चुकी है। कहने का मतलब जनरल साइंस कंप्लीट हो चुकी है, जीके चल रही है और Rajasthan GK भी चल रही है। तो चलो देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। राजस्थान का रुणेचा मेला संतुष्ट समाज के लिए किस प्रकार की प्रेरणा देता है? राजस्थान का रुणेचा मेला की बात हो रही है तो सांप्रदायिक सद्भाव राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 17, मारवाड़ के पंचपीर जो होते हैं इसमें किसका नाम लिया जाता है? पंचपीर की बात हो रही है फ्रेंड्स, पंचपीर की भोमिया जी, तेजा जी, दे, देवनारायण जी या फिर गोगा जी। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा option D Goga ji, right answer होगा गोगा जी। तो देखिए आंसर हम देख चुके हैं गोगा जी। गोगा जी का जन्म हुआ चूरू जिले के ददरेवा नामक स्थान पे इनका जन्म हुआ। इनके पिता का नाम जेवर है, माता का नाम बछाल है। और हनुमानगढ़ के गोगा मेड़ी में प्रत्येक गोगा नवमी को मेला लगता है। गोगा जी का प्रतीक चिन्ह है घोड़ा। नेक्स्ट देखिए, प्रसिद्ध लोक देवी, प्रसिद्ध लोक देवता जिनका नाम है गोगा जी, इनका जन्म कब हुआ था? देखो अभी पिछले क्वेश्चन में मैंने बताया था, ये तो मैंने बता दिया कि भाई इनका जन्म चूरू जिले के ददरेवा नामक स्थान पे हुआ, लेकिन कब हुआ तो ये आपको ध्यान रखना है। देखो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ 1003 ईस्वी को हुआ था, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखिए, नेहड़ी नामक दर्शनीय स्थल स्थित है, कहाँ पे स्थित है? तो फ्रेंड्स नेहड़ी नामक दर्शनीय स्थल जो है ये बीकानेर में स्थित है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बीकानेर। नेक्स्ट देखिए, रानी सती का मंदिर किस जिले में स्थित है? किसकी बात हुई है? रानी सती के मंदिर की बात हुई है। अजमेर, जयपुर, झुंझुनू, चूरू। तो आंसर हो जाएगा झुंझुनू, ऑप्शन सी के साथ हम जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इनमें से एक गलत है, उसी को छांटना है। तो देखो यहाँ पे क्या है, सबसे पहले हम देख लेते हैं आ, ये क्या दे रखा है, आ, नागचेणी जोधपुर, ये बिल्कुल सही है। घेवर माता राजसमंद, ये भी सही है। फिर भदाना माता कोटा, ये भी सही है। अब एक ही ऑप्शन अपने पास बचता है तनोटिया देवी, और इसके साथ जोधपुर दे रखा है जो कि बिल्कुल गलत है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखिए, किसको काला और बाला कृषि का उपकारक देवता भी कहा जाता है? तो काला और बाला कृषि की बात करें तो इसका उपकारक देवता कहते हैं तेजा जी को। और तेजा जी के बारे में ऑलरेडी एक एक फैक्ट्स मैं बता चुकी हूँ। सांपों को देव, सांपों के देवता के रूप में इनकी पूजा होती है। इनका जन्म हुआ नागौर जिले के खन्नाल गांव में इनका जन्म हुआ। पिता का नाम है ताहड़ जी, माता का नाम है राजकुंवर। नेक्स्ट देखिए, गोगा जी की माता का नाम बताइए। गोगा जी की माता का नाम क्या है? बाछल। आंसर हो जाएगा बाछल। और पिता का नाम पूछा जाए तो जेवर। और जो इनका जन्म हुआ गोगा जी का चूरू जिले के ददरेवा नामक स्थान पे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 24, गोगा जी के घोड़े का रंग बताइए। गोगा जी के घोड़े का रंग, क्योंकि देखो गोगा जी का प्रतीक क्या है? घोड़ा है। अब घोड़े का रंग बता दीजिए क्या था। तो गोगा जी के घोड़े का रंग नीला, आंसर होगा ऑप्शन सी नीला। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 25 पे पहुंच चुके हैं। नागवंशीय जाट परिवार में किनका जन्म हुआ? नागवंशीय जाट परिवार की बात हो रही है, गोगा जी, देवनारायण जी, पाबू जी या फिर तेजा जी। तो फ्रेंड्स आंसर होगा तेजा जी। और तेजा जी से रिलेटेड मैं सारी चीजें बता चुकी हूँ ऑलरेडी। देखो कोई भी चीज मतलब कि एक बार कई बार बता दी बता दी तो बार बार रिपीट करने का देखो कोई सेंस भी नहीं है। चलो नेक्स्ट देख लीजिए, राजस्थान में मल्लीनाथ जी का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ है? मल्लीनाथ जी की बात हो रही है फ्रेंड्स, ध्यान दीजिए। शेरगढ़, तिलवाड़ा, तिलवाड़ा पड़ता है बाड़मेर में, सासू गांव, पांचोटी। तो राइट आंसर हो जाएगा तिलवाड़ा बाड़मेर, ये राइट आंसर है। मल्लीनाथ जी का प्रसिद्ध आ, क्या है? मंदिर है। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान के लोक देवता जिनका नाम है मल्लीनाथ जी, इनकी पत्नी का नाम आपसे पूछा जा रहा है। क्या पूछा है? पत्नी का नाम पूछा है। ऑप्शंस आपके सामने है। तो फ्रेंड्स आंसर बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो देखो हमारा राइट आंसर हो जाएगा रानी रूपा दे। रानी रूपा दे राइट आंसर है, रानी रूपा दे। नेक्स्ट, निम्न में से किस लोक देवता की घोड़ी लीलन है? अब ये लीलन के बारे में भी मैंने आपको बताया था कि लीलन जो है वो तेजा जी की घोड़ी का नाम है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से किस लोक देवता का घोड़ा लीलागर है? अब लीलागर जो है वो किस लोक देवता का घोड़ा है ये बताना है। तो फ्रेंड्स लीलागर की बात करें तो देवनारायण जी का घोड़ा है, तो आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? देवनारायण जी करेक्ट आंसर होगा, देवनारायण जी। ठीक है, ये चीज हम देख चुके हैं। तो चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है फ्रेंड्स, आंसर कीजिए क्या होगा राइट आंसर। आपसे पूछा है कि ऊंटों की पालक रायका जिसे बोलते हैं रेबारी जाति, ये किस लोक देवता को अपना आराध्य मानती है? ये तो पता होना चाहिए क्योंकि मैंने आपको बताया था ऊंटों के देवता के रूप में किसकी पूजा की जाती है। इसके लिए ऑप्शंस है गोगा जी, पाबू जी, रामदेव जी या फिर तेजा जी। तो आंसर हो जाएगा पाबू जी, राइट आंसर होगा पाबू जी। जो ये ऊंटों की जो पालक जाति है रेबारी जाति, ये किस देवता को अपना आराध्य मानती है? पाबू जी को।
नेक्स्ट, श्री देवनारायण जी को गुर्जर जाति के लोग किस अवतार में मानते हैं? भाई गुर्जर जाति के जो लोग हैं वो श्री देवनारायण जी की बात करें तो ये विष्णु का अवतार मानते हैं इनको, विष्णु का अवतार, ऑप्शन सी विष्णु का अवतार। नेक्स्ट, काला और बाला व कृषि कार्यों का उपकारक देवता किसे माना जाता है? मैंने बताया था तेजाजी को माना जाता है, तेजाजी। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तेजाजी के पुजारी को क्या कहते हैं? घोड़ेला, पंडा, पुजारी या फिर महाराज। तो फ्रेंड्स इनको कहते हैं घोड़ेला, घोड़ेला कहते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, राजस्थान में ऊंट बीमार होने पर किस लोक देवता की पूजा की जाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसका आंसर देखो पता होना चाहिए क्योंकि मैं ऑलरेडी कई बार बता चुकी हूँ। तो देखो ऊंट, जब ऊंट बीमार पड़ जाते हैं राजस्थान में तो इस केस में पाबूजी की पूजा की जाती है, पाबूजी। और पाबूजी वो देवता है जिनको राजस्थान में सबसे पहले ऊंट लाने का श्रेय जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, राजस्थान में बिग्गा जी का जन्म किस जिले में हुआ ये बताना है। जालोर, बीकानेर, पाली या फिर जैसलमेर। तो राइट आंसर हो जाएगा बीकानेर, राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस लोक देवता की माता का नाम सुल्तानी था? हमें उस लोक देवता का नाम बताना है जिनकी माता का नाम सुल्तानी था। फताजी, हड़बूजी, बिग्गाजी या फिर पाबूजी। तो राइट आंसर हो जाएगा Biggaji, option C. Next question, question number thirty seven, लोक देवता फताजी का जन्म राजस्थान के किस जिले में हुआ था? सिरोही, जालोर, पाली या फिर बाड़मेर। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जालोर, राइट आंसर होगा option B Jalore. Next question देखिए, राजस्थान का कौन सा स्थान है जिस पर लोक देवता फताजी का विशाल मंदिर है? इमलोहा, शेरगढ़, सासू गांव या फिर पांचोटा। तो राइट आंसर हो जाएगा सासू गांव, राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, वीरवर कल्लाजी के गुरु का नाम बताइए। फ्रेंड्स वीरवर कल्लाजी की बात करें तो गुरु का नाम क्या है? भैरवनाथ, ऑप्शन सी भैरवनाथ के साथ जा रहा है। चार हाथ वाले देवता के रूप में ख्याति किसे प्राप्त है? हड़बू जी, गांगल जी, तल्लीनाथ जी या फिर कल्ला जी। तो चार हाथ वाले देवता के रूप में ख्याति प्राप्त है कल्ला जी को। आंसर हो जाएगा कल्ला जी, राइट आंसर है कल्ला जी, ध्यान रखिएगा। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, शकुन शास्त्र के ज्ञाता किस लोक देवता को माना जाता है? शकुन शास्त्र के ज्ञाता का नाम पूछा है, किस लोक देवता को माना जाता है? तो फ्रेंड्स ये माना जाता है हड़बू जी को, ऑप्शन डी हड़बू जी। यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और आपसे पूछा जा रहा है कि हड़बू जी किस लोक देवता के मौसेरे भाई थे। अब यहाँ पे बात हो रही है हड़बू जी की बात हो रही है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो बताइए क्या होगा राइट आंसर, बाबा तल्लीनाथ के या फिर गोगा जी के या फिर बाबा रामदेव जी के या फिर फतेह जी के। तो राइट आंसर हो जाएगा बाबा रामदेव जी के, आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 43, और क्वेश्चन है कि राजस्थान के लोक देवता जिनका नाम है हड़बू जी, ये किस गांव के निवासी थे? हड़बू जी की बात हो रही है और जो हड़बू जी है ये भी भाई पंचपीरों में से एक है, तो लाइटली नहीं लेना है क्योंकि पंचपीरों की बात करें तो ये अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आंसर बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ऑप्शंस आपके सामने है, हड़बू जी की बात हो रही है, ऑप्शन है सासू गांव, बगेटी या फिर सिंबुदड़ा या फिर पांचोटा। तो राइट आंसर हो जाएगा बगेटी, राइट आंसर होगा बगेटी, राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। ठीक है, किस गांव के निवासी थे? बगेटी। ठीक है, ये चीज हम देख चुके हैं। अब देखो हड़बू जी की बात हो रही है तो एग्जैक्टली हम बात करें इनके जन्म स्थान की, तो बुंडेल जो कि पड़ता है नागौर में, वहां पे इनका जन्म हुआ। और रामदेव जी के मौसेरे भाई है कौन? हड़बू जी। सांकला राजपूत परिवार से जुड़े हुए हैं, ये भी ध्यान रखना है। और हड़बू जी जो है ये शकुन शास्त्र के ज्ञाता हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और इनके गुरु का नाम है बालीनाथ, तो ये भी हमने देख लिया है। नेक्स्ट देखते हैं, राजस्थान के कौन से लोक देवता हैं जिनकी मिट्टी पत्थर की मूर्तियां नहीं बल्कि लकड़ी की एक विशिष्ट कलात्मक तोरण होता है? तो हमें बताना है उन लोक देवता का नाम। तल्लीनाथ जी, वीर बग्गा जी, मामा देव या फिर बाबा झूंझार जी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है, मामा देव करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, किस लोक देवी का मंदिर मठ कहलाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, आंसर बताना है किस लोक देवी का मंदिर मठ कहलाता है? जीण माता, शीतला माता, कैला देवी या फिर करणी माता। तो राइट आंसर हो जाएगा करणी माता, राइट आंसर है करणी माता, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब करणी माता की बात हो रही है तो नोट डाउन कीजिए इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट। देखो सबसे पहले हम बात करें करणी माता की तो बीकानेर के राठौड़ वंश की कुलदेवी है। कई बार पूछा जाता है करणी माता किसकी कुलदेवी है, तो राठौड़ वंश की कुलदेवी है। और करणी माता का जो मंदिर है वो बीकानेर जिले के देशनोक नामक स्थान पर पड़ता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज कि करणी माता चूहों की देवी के नाम से प्रसिद्ध है। कई बार पूछा जाता है कि उस लोक देवी का नाम क्या है जो चूहों की देवी के नाम से प्रसिद्ध है, तो उन लोक देवी का नाम है करणी माता। और यहाँ पे करणी माता पे क्या है कि सफेद चूहों को काबा कहा जाता है। देखो होता क्या है कि भाई करणी माता के यहाँ सफेद चूहे के दर्शन हो जाते हैं, तो उस केस में ऐसा माना जाता है कि करणी माता के हमें दर्शन हो चुके हैं। सफेद चूहे जो होते हैं इनको काबा कहा जाता है। नवरात्रि के दिनों में देशनोक में करणी माता का मेला भरता है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए, हिंदू किस लोक देवता की कृष्ण के अवतार आ, मानकर इनकी पूजा करते हैं? तेजाजी, रामदेव जी, देवनारायण जी या फिर कल्ला जी। तो राइट आंसर हो जाएगा रामदेव जी। देखो रामदेव जी जो है इनको कृष्ण का अवतार मान करके हिंदू लोग जो है ये इसकी पूजा करते हैं। यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 47, 24 बाणिया रचना के लेखक। फ्रेंड्स बात हो रही है 24 बाणिया के रचना के लेखक के नाम बा, आ, की बात हो रही है। इसके लिए ऑप्शन है पाबू जी, तेजा जी, रामदेव जी या फिर हड़बू जी। हमारा आंसर होगा रामदेव जी। ऑप्शन सी के साथ हम जा रहे हैं रामदेव जी।
नेक्स्ट देखिए, लोक देवता हड़बू जी का प्रथम स्थल बैठ ये बैगटी जो है, जो कि पड़ता है फलोदी में, तो राजस्थान के किस जिले में है ये पूछा है। किसकी बात हो रही है फ्रेंड्स? हड़बू जी की बात हो रही है। तो राइट आंसर देखो यहाँ पे बैगटी ग्राम की बात करें तो भाई जोधपुर में पड़ता है ये, जोधपुर में, तो आंसर हो जाएगा जोधपुर, राइट आंसर हो जाएगा। और हड़बू जी जो है इनको शकुन शास्त्र का ज्ञाता माना जाता है, इनके गुरु का नाम है बालीनाथ जी, ये भी इंपॉर्टेंट चीज है। और एक और चीज है कि हाँ भाई जो सांकला राजपूत जो है इनके आराध्य देवता है ये, रामदेव जी के मौसेरे भाई थे, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49, श्रद्धालु किस लोक देवता की पूजा, गाड़ी की पूजा करते हैं, मतलब कि किस लोक देवता की गाड़ी की पूजा करते हैं ये बताना है। बाबा झुंझार जी, पाबू जी, हड़बू जी या फिर वीर कल्ला जी। तो आंसर हो जाएगा हड़बू जी, राइट आंसर है हड़बू जी। ठीक है, ये देख लिया हमने। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50, राजस्थान के लोक देवता जिनका नाम है मामादेव, मामादेव, इनका प्रतीक चिन्ह बताना है। वैसे तो मैंने इनका प्रतीक चिन्ह बताया भी था आपको, तो आपको ध्यान होना चाहिए। ऑप्शन है सर्प, बाला, तोरण या फिर पांगले। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है तोरण। देखो इनकी कोई मिट्टी की या पत्थर की कोई मूर्ति नहीं होती है, लकड़ी का तोरण होता है, उसी के रूप में इनकी पूजा की जाती है। कौन से लोक देवता है ये? मामादेव। तो देखो इसी के साथ जो ये टॉपिक हमने लिया था राजस्थान के लोक देवी देवता, इसका पहला पार्ट जो है जिसमें मैंने 50 क्वेश्चन कवर किए हैं ये कंप्लीट होता है। और नेक्स्ट वीडियो में हम डालेंगे इसका सेकंड पार्ट जिसमें 50 क्वेश्चन और रखे गए हैं। तो इस तरह से करके इस टॉपिक के हम टोटल 100 क्वेश्चंस को कवर कर लेंगे और इन 100 क्वेश्चन से बाहर कोई क्वेश्चन नहीं पड़ेगा इस टॉपिक से। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकॉन आपको दिखाई दे रहा होगा उस पर क्लिक कर ले, जिससे क्या होगा जो भी हम वीडियो डालेंगे उसके नोटिफिकेशन आपको इजीली मिल सकेंगे। Thank you for watching this video.